आज दोस्तों बात करने वाले हैं कि आप लोग ये कैसे पता कर सकते हैं कि SBI mutual fund में मेरे कितने OTM registration हो चुके हैं। कई बार होता है लोग पूछते हैं कि सर वैसे नॉर्मली एक ही हम लोग करते हैं, लेकिन कई बार गलती से दो हो जाते हैं या फिर तीन हो जाते हैं। तो इस चीज़ को हम कैसे पता करें कि हमारे जो SBI mutual fund है, एसआईपी करने के लिए जो OTM करना पड़ता है one time mandate, वो कितने रजिस्ट्रेशन है, ये कैसे हम लोग पता करें, ये हम कैसे चेक कर सकते हैं। इसको दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से आप चेक कर सकते हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि दोस्तों आपके अगर OTM एक से दो हो जाते हैं या फिर तीन हो जाते हैं तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों OTM registration से आपका कोई भी लॉस नहीं होता है। ठीक है, वहाँ पे जो भी आपका अमाउंट होता है, जो भी लिमिट होती है, वो सिर्फ इसलिए होती है कि आपका ऑटो पे हो पाए। अपने OTM registration को देखने के लिए सबसे पहले आपको SBI mutual fund के official app SBI investap app को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपका यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको चलना है, ये आपको एक लेफ़्ट साइड में ऑप्शन मिलेगा थ्री लाइन का, सिंपली आपको इस पर टिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक स्टेटमेंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको स्टेटमेंट पे टिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अकाउंट स्टेटमेंट पे टिक करिए और इसके बाद आपको अपना फोलियो नंबर, टाइम पीरियड कोई भी आप सेट कर सकते हैं, टाइम पीरियड करंट का एक सेलेक्ट कर लीजिए, उसमें भी आपका जो भी करंट में जो भी मैंडेट होगा, जो भी OTM होगा रजिस्ट्रेशन, वो आपको वहाँ पे शो होगा। इसके बाद यहाँ पे फाइल टाइप सेट कर लीजिए, अगर आपको किस फाइल में चाहिए तो यहाँ पे हम PDF कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड स्टेटमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आपको डाउनलोड स्टेटमेंट पे टिक करना है। अब यहाँ पे मेरा जो स्टेटमेंट है वो डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पे किसी भी व्यूवर से इसको ओपन कर ले रहे हैं। ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांग रहा है, तो पासवर्ड जैसा कि हम लोग को पता है कि अगर SBI mutual fund या फिर किसी भी लगभग म्यूचुअल फंड में जो भी स्टेटमेंट होता है वो आपके पैन कार्ड नंबर से ओपन हो जाएगा। ठीक है, आपको कैपिटल में पैन कार्ड नंबर को फिलअप करना है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद आपको ओपन पे टिक करना है और आपका दोस्तों जो स्टेटमेंट होगा वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको बाकी सारी भी चीज़ें यहाँ पे दिखाएगा कि आपका क्या एसआईपी हुआ था, क्या विड्रॉल हुआ है, जो भी चीज़ें हैं उसको हमको नहीं देखना है, हमको थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर को स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पे दोस्तों स्टेटमेंट में नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा OTM registration का। आपको अपने अकाउंट स्टेटमेंट में स्क्रॉल करने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा OTM registration का। तो यही दोस्तों वो OTM है, I mean दोस्तों ऑटो पे के लिए जो हमको OTM करना पड़ता है one time mandate, वही दोस्तों ये चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं मेरे केस में यहाँ पे तीन OTM यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, जिनकी दोस्तों लिमिट आप देख सकते हैं, एक दस हज़ार है, दूसरा पचास हज़ार है और तीसरा दोस्तों पाँच हज़ार का है। ठीक है, तो वैसे इनका दोस्तों कोई फ़र्क नहीं हो, क्योंकि यहाँ पे जो लिमिट होती है ये दोस्तों जस्ट ए लिमिट है, मतलब ये कोई पैसा हमारे अकाउंट से नहीं कटता, ये मैंने कई बार बता चुका हूँ आप सभी को। ये सिर्फ तब होता है जब हम एसआईपी को करते हैं तभी हमारा पैसा कटेगा, क्योंकि दोस्तों ये एक तरीके से हम लोग परमिशन देते हैं कि भैया ये हमने परमिशन दे दिया है कि इतना पैसा म्यूचुअल फंड में अगर हम एसआईपी करते हैं तो ऑटो पे हो जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
तो एक तरीके से परमिशन करते, ये ऑफलाइन पहले होता था जहाँ पे आप फॉर्म वगैरह जमा करके आप अपने बैंक को देते थे, लेकिन यही सिस्टम अब इन्होंने ऑनलाइन कर दिया है। अभी भी दोस्तों ऑनलाइन तरीके से आपके बैंक में ये चीज़ जाती है और वहाँ पे ये चीज़ रजिस्टर्ड हो जाती है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपने जो भी OTM registration है कितने हो चुके हैं। और दोस्तों ये जो OTM होते हैं आप इनको डिलीट भी कर सकते हैं, आई मीन दोस्तों कैंसिल भी कर सकते हैं। अगर आपने यूपीआई के माध्यम से किया होगा तो वहाँ पे एक ऑटो पे का ऑप्शन आता है जिसके ऑलरेडी वीडियो में बना रखा हूँ, आप उनको कैंसिल भी कर सकते हैं। I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे कि हम लोग OTM registration को कैसे देखते हैं और वहाँ पे अगर आपको कैंसिल भी करना है तो उसके ऑलरेडी कई सारे वीडियो बन चुके हैं, आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और जो भी अगर आपको modify करना हो या कैंसिल करना हो तो आप वहाँ पे अपने हिसाब से कर सकते हैं। इस तरीके से आप लोग अपने OTM registration को देख पाएंगे। फिर भी अगर आपको इस प्रोसेस में कोई दिक्कत होती है, कोई कन्फ्यूज़न होता है या आपको कोई भी डाउट होता है तो बेफिक्र होकर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं आपके कमेंट का उत्तर जरूर दूंगा। Thanks for watching दोस्तों, बाय बाय।